आप लोग सारे अभी कौन हो? आप सारे हैं ह्यूमन रिसोर्स, है ना? आप सारे अभी कौन हो? Human resource. इस ह्यूमन रिसोर्स को कन्वर्ट करना है किसमें? human capital के अंदर। तो जब कभी भी ह्यूमन रिसोर्स कन्वर्ट होगा किसके अंदर? human capital के अंदर, उसको बोलते हैं फॉर्मेशन ऑफ human capital. इसलिए मैं लास्ट सेशन बताया था कि human capital की डेफिनेशन अलग है। हाँ जी, human capital की डेफिनेशन अलग है, human capital फॉर्मेशन की डेफिनेशन अलग है।
Pero ahora estoy pasando una segunda etapa con diversión, formación.
Invest in learning,
Atau jiwa wirausaha.
Motivate kids to think about logic.
Karena pendidikan sendiri adalah fundamental bagi anak bangsa untuk nanti mereka memajukan bangsanya.
There's this stereotype, you can't make it or something.
Stereotype से कुछ लोग जो बोलते हैं भाई तो कुछ नहीं कर सकता।
No creo que sea un campo solo para
Six months, I managed to publish
discrimination show हुआ था अभी, पता है आपको, बता रहे थे क्या आप लोग सोचते होंगे शायद ऐसे that technology is only for men, technology is for both of them, that is men and women.
Pero está en la decisión de uno mismo poder romper esas barreras y realmente involucrarse en tecnología.
Nobody has experience in
They're forcing them to be creative, to be curious, explore, and then you figure it out. Such a reward, it's so exciting. To break out. You can just come up with something really.
Yo quisiera llegar hasta donde estuviera aún no he pensado.
Puedo ser mi sueño. De verdad, no tengo límites.
It's made really how it comes. Invierte en mí.
क्या कह रहे हैं? इन्वेस्ट इन, क्या मतलब हुआ? अपने, अपने ऊपर क्या करो और अपने आप इन्वेस्ट जो हमारे सिलेबस में है, आप लोगों ने इन्वेस्ट किन पांच चीजों पे करना है? Education, health, on the job training, migration and information.
वैसे तो ये पाँच दिए हुए हैं क्योंकि इसके यहाँ सब कुछ आ जाता है। अगर आप इन्वेस्ट का सिर्फ़ एक ही मतलब होता है that is expenditure आप जितना इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करोगे इन पाँचों चीज़ों के ऊपर, उतना ह्यूमन रिसोर्स उतना बच्चे ह्यूमन रिसोर्स कन्वर्ट होगा किसके अंदर जी? human capital के अंदर। किसके अंदर? human capital के अंदर।
आज मैं माँ का हाथ नहीं बटा पाऊँगी। उनको खाना भी नहीं ले जा पाऊँगी। क्योंकि मेरी जिद है मैं स्कूल जाऊँगी।
आज से मैं
है कहाँ?
इंडिया इतने कदम बढ़ा रही है, एक कदम आप भी बढ़ाइए। बस खरीदिए इनमें से कोई भी एक पीएनजी प्रोडक्ट और शायद इस साल the rain school बनाने के लिए काम आएगा। पिछले साल भी आप ही की मदद से शिक्षा ने भारत में कई स्कूल बनाए। इसी तरह योगदान देते रहिए, आखिर पढ़ेगा इंडिया।
तभी तो पढ़ेगा इंडिया।
पढ़ेगा इंडिया? पढ़ेगा इंडिया तभी तो। तो आप लोग इनमें से कोई भी प्रोडक्ट्स परचेज करते हैं तो डायरेक्टली वन रुपी डोनेशन जाती है। सोच के देखो हर एक गली के अंदर, हर एक घर के अंदर कितने लोग ये सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। और ये डायरेक्टली पैसा डायरेक्टली एजुकेशन के लिए जाता है। हाँ जी, कैसे भी आता है? एजुकेशन में। और वन वन रुपीज़ कंट्रीब्यूशन की वजह से हमारी कंट्री के काफ़ी सारे गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ पावर्स ऐसी हैं जो अलग अलग एरियाज़ में इन स्कूल्स को रन कर रही है। क्योंकि मुझे पता है कि अगर आप खर्चा करोगे एजुकेशन और हेल्थ के ऊपर, वैसे तो पाँच चीज़ों पे खर्चा करना है किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को human capital बनाने के लिए। किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को human capital बनाने के लिए खर्चा करना है पाँच चीज़ों के ऊपर, ये बात मुझे पता है जी। एक्सपेंडिचर करना है किसके ऊपर? पाँच चीज़ों के ऊपर। किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को क्या बनाने के लिए? human capital तो आप पाँच चीज़ों पे खर्चा करोगे, बट सच बता रहा हूँ आपको, अपने दिल से बता रहा हूँ, एजुके expenditure on health and expenditure on education, ये तो एकदम डिफरेंट है जी, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ एंड कौन सा जी? Expenditure on education, expenditure on health and expenditure on education. Last please देखेंगे,
पापा ये चींटी खाना कैसे चबाती है?
यहाँ पापा परेशान है, कह रहा है मुझे क्या पता है।
दिखती है बेटा, कभी कभी दिखती है।
ये पर चलता कैसे है? माँ को आपकी तरह मूछें क्यों नहीं होती? अप्पा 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 छोड़ो ना।
आके बोलता हूँ पक्का।
अप्पा अप्पा ये पेड़ की
सुबह शाम सवाल अरे इसमें इतनी जिज्ञासा है तो इसे स्कूल क्यों नहीं भेजते? गरीब आदमी है साहब। इसे सरकारी स्कूल भेजो ना, अब तो शिक्षा है हर बच्चे का।
अब तो मेरा पढ़ना पक्का।
हाँ, पक्का।
पापा ये मिर्ची
कल स्कूल में मास्टर जी से पूछ लेना।
हाँ हाँ वेरी गुड।
समझ शिक्षा है अब हर बच्चे का अधिकार।
ये आपका सर्व शिक्षा अभियान है जब इम्प्लीमेंट हुआ था, जिसके अकॉर्डिंग सिक्स ईयर्स से लेकर फोर्टीन ईयर्स तक हमारी कंट्री के अंदर आज भी मैक्सिमम स्कूल्स में कंपलसरी एंड फ्री एजुकेशन। अब ये बोलने के लिए कंपलसरी है, इट इज़ नॉट रिक्वायर्ड कि आप लोगों को अपने आप को उसके अंडर रजिस्टर करवाना इम्पॉर्टेंट। बट यस, ये तीनों चीज़ें, ये तीनों वीडियोस मेरे दिखाने का सिर्फ एक ही मोटिव था कि मैं आप लोगों को बता पाऊँ कि यस, हमारी कंट्री के अंदर नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर इस human capital फॉर्मेशन के ऊपर जोर दिया जाता है। इंसान को human capital बनाना एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो कुणाल सर एक बात बताओ यार, इतने साल हो गए यार, तो इसका मतलब हर कंट्री के अंदर तो मेन ऑब्जेक्टिव यही होगा कि ह्यूमन रिसोर्स को human capital के अंदर कन्वर्ट करो। तो कर क्या रही है गवर्नमेंट? तो मैं आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स बताऊंगा कि क्यों ऐसे, क्या ऐसे रीजंस हैं, हाँ जी, क्या ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से ह्यूमन रिसोर्स human capital के अंदर कन्वर्ट नहीं हो पा रहा। ऐसे कौन-कौन से रीजंस हैं? तो लास्ट क्लास में हम लोग, अ, कवर कर रहे थे बच्चों, मैंने लास्ट क्लास में चैप्टर स्टार्ट कर दिया था आप लोगों के साथ, प्लीज जरा देखना एक बार। Human capital फॉर्मेशन बच्चों, In 2018 the World Bank launched a global project named as, बोलना प्लीज, ये आपको बुक्स में नहीं मिलेगा, मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूं, प्लीज ये मेंशन करके आना। और रिसेंट टाइम का ही है, ज्यादा पुराना नहीं है। तो क्या बोल रहे हैं जी, in 2018, come on, in 2000, in 2018 the bank launched a global project named as, क्या नाम है जी, Human Capital Project. It was realized that human resource all over the needs to be embedded with the right skills and knowledge to transfer them into the human. तो इसका मतलब आप सारे लोग अभी कौन हैं स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया भी था, आप सारे लोग अभी कौन हैं? हाँ जी, आप सारे लोग अभी कौन है? ह्यूमन रिसोर्स। सारे लोग कौन है? Human resource. और कोशिश हमारी यही है कि ये ह्यूमन रिसोर्स को हम लोग कन्वर्ट किसमें करें? यस, इस ह्यूमन रिसोर्स को, इस ह्यूमन रिसोर्स को हम लोग कन्वर्ट किसमें करें? Human capital में। किसमें? ह्यूमन। और ह्यूमन रिसोर्स को human capital में कन्वर्ट करने के लिए सिर्फ एक ही काम करना है, दैट इज एक्सपेंडिचर। और एक्सपेंडिचर आप लोगों को पांच चीजों के ऊपर करना है, सारे दोबारा बोलेंगे। Expenditure on, come on, expenditure on education, expenditure on health, expenditure on information, expenditure on training and expenditure on migration. कोई दिक्कत बच्चों? नेक्स्ट।
The following video जो आपको मैंने वर्ल्ड बैंक की अभी वीडियो दिखाई है स्टूडेंट, मुझे अब दिखानी चाहिए थी। जो वर्ल्ड बैंक की वीडियो दिखाई है उस वर्ल्ड बैंक की वीडियो हम लोगों ने कन्वर्ट किया है कि yes, invest in education, invest in health, invest in me, invest in me. Tavnoor आपको विजिबल है बच्चे?
सर विजिबल है पर बहुत ज्यादा ब्राइट हो रहा है, नेगेटिव करके देखना पड़ रहा है।
एक सेकेंड रुक, मैं ट्राई करता हूँ।
हाँ सर, अब सही है, सही है, सही है सर।
सही है?
Thank you sir, thank you.
Yes, ये वीडियोस मैंने आपको अभी अभी क्लियर करी है बच्चे, प्लीज, इसलिए मैं अभी यहाँ पर मेंशन नहीं कर रहा। मेरे पास इन पांच चीजों के ऊपर एक्सपेंडिचर करना है बच्चों। एक्सपेंडिचर ऑन, कम ऑन, बोलो ना, बोल भी नहीं रहे। Expenditure on, expenditure on, expenditure on, expenditure on and expenditure on information, acquiring the information. इन पांच चीजों के ऊपर क्या करना है आप लोगों ने? एक्सपेंडिचर। तो इसको मैंने थोड़ा सा मार्क कर दिया, इसको क्या बोल दिया है? थीम, जिससे कि आप लोगों को याद रहे, कभी भी आप लोग सोचो तो आपको याद रहे, थीम लिखना है। T means training, H means health, E means education, M means migration and E means expenditure on acquiring the information. और सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपेंडिचर लगता है मुझे इंफॉर्मेशन लेना, लास्ट क्लास नहीं बता रहा था, क्योंकि इंफॉर्मेशन नहीं होती ना तो जैसे कि मेरे साथ अभी क्या होता है, मेरे साथ क्या होता है मैक्सिमम, क्या हो गया बेटा, अपने आप हो गया था क्या? यस, फर्स्ट एक्सपेंडिचर कौन सा स्टूडेंट्स? यस, फर्स्ट एक्सपेंडिचर कौन सा? एक्सपेंडिचर ऑन, बस बस, thank you, बस। यस, सबसे पहले एक्सपेंडिचर कौन सा बच्चा? Expenditure on, expenditure on the most effective way of enhancing and enlarging the productive workforce. Productive workforce. Exactly there are two types of force available in India. दो तरह के फोर्स हमारे पास इंडिया में अवेलेबल है। कौन कौन से बच्चों? एक होता है बच्चे वर्क फोर्स, एक होता है लेबर फोर्स। वर्क फोर्स का मतलब है कितने लोग काम करने के लिए अवेलेबल हैं, उनको बोलते हैं वर्क फोर्स। कितने लोग सच में काम कर रहे हैं उसको बोलते हैं लेबर फोर्स। याद रखना पहले ये बात। तो कितने लोग अवेलेबल हैं उसको क्या बोलते हैं? वर्क फोर्स। क्या बोलते हैं?
और कितना लोग काम कर रहे हैं, उसे क्या बोलते हैं? लेबर फोर्स। के क्या बोलते हैं? अगर मैं वर्क फोर्स में से लेबर फोर्स माइनस कर दूं ना, अगर मैं वर्क फोर्स में से लेबर फोर्स से कर दूं माइनस, तो वो लोग आ जाएंगे जो लोग काम नहीं कर रहे, उनको बोलते हैं अनएम्प्लॉयड। क्या बोलते हैं? तो नलायकों मेरे साथ बोलो that unemployment is equals to, unemployment is equals to workforce minus labour force, workforce minus labour force, उसे क्या कहते हैं? अनएम्प्लॉयमेंट। क्या कहते हैं बच्चों? तो सेकंड मेरे पास कौन सा है? सेकंड कौन सा? Expenditure on education, comma health, expenditure on. तो another important source of human capital formation, come on बोलो, is a worker who is will certainly affect the, तो क्या हो गया यार, लूप है क्या कोई? Yes, uh, uh, another important source of human capital formation is health. A worker who is not well will certainly affect the, yes, that the if the if the person is healthy, then it will definitely contributes, it will definitely contribute maximum to the production or a GDP, un as compared to the unhealthy person, as compared to the next कौन सा मेरे पास? Expenditure on migration. Migration का मतलब क्या होता है? People migrate from one place to the another for fetching the higher salary. तो क्या बोल रहे हैं? People migrate from their native place to the, क्या हो गया देखो, ऐसे कर लेंगे, ट्राई करते हैं, अगर नहीं हुआ तो फिर दूसरा देखेंगे कुछ ही। मेरे बोलने से तू, तू तो कुछ नहीं कर रहा। पीपल पीपल ऐसी की तैसी है, ऐसे कर लेते हैं जी, कोई बात नहीं। देखो कम ऑन, तो हमारे पास कौन से वाला है? That is fourth, ये वाला ना। तो देखो प्लीज यहां से देख लो, तवनूर विजिबल है?
Yes sir.
हाँ जी विजिबल है ना। तो पहले, तो पहले इतनी मेरे पास था एक्सपेंडिचर, वो भी किसके ऊपर? एजुकेशन के ऊपर। Then expenditure किसके ऊपर? हेल्थ के ऊपर, because healthy person contributes more to the GDP, more to the economy. फिर मेरे पास क्या है जी? Expenditure on migration. People migrate from their native place to the another place to find better jobs in order to gain the advantage of location and earn higher salaries. But exactly मुझे लगता है कि माइग्रेट होने के भी खर्चे होते हैं। एक तो एक जगह से दूसरी जगह जाने का खर्चा और वहां रहने का खर्चा।
तो उसे कहते हैं एक्सपेंडिचर ऑन माइग्रेशन। क्या कहते हैं? एक्सपेंडिचर ऑन, क्योंकि कुछ लोग सोचते हैं कि अगर मैं यहाँ पर रहूँगा तो मैं इतना डेवलप और इतनी सैलरीज अर्न नहीं कर सकता जितना मैं किसी और जगह पर जाकर कर सकता हूँ। तो भाई अपने आप को और बेटर करने के लिए, अपने आप को और बेटर human capital बनाने के लिए people will migrate, definitely migrate. But migrate होने की कॉस्ट लगती है भाई, खर्चा होता है। यहाँ तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाना हो ना तब भी माइग्रेशन पे कॉस्ट लगती है। तो भाई खर्चा करना पड़ेगा, एक्सपेंडिचर ऑन माइग्रेशन। तो क्या बोल रहे हैं जरा बोलिए एक बार। Migration from a rural area to the is the prime most. The rural areas don't have to provide good employment. तो रूरल एरिया में क्या नहीं है बच्चे? एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज। क्या नहीं है employment? That is why rural people migrate from the rural areas to the, yes, rural areas to the next expenditure on the job training. बच्चे there are two types of training and training is very important for the development. There are two types of training, it is on the job training and off the job training. Learning while doing is on the job training. क्या बोल रहा हूं? Learning while doing is known as on the job training, is known as on the job training. Learning before doing, काम करने से पहले सीखना, उसको क्या बोलते हैं? ऑफ द जॉब। अभी मैं ऑफ द जॉब के बारे में बात नहीं कर रहा, मैं बात किसके बारे में कर रहा हूं? ऑन द जॉब। किसके बारे में बात कर रहा हूं? तो on the job training is very important both for the organisation and the employee. जो ट्रेनिंग दे रहा है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, जो ट्रेनिंग ले रहा है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो ट्रेनिंग से ना इंसान की ना इंप्रूवमेंट होती है and that then trained person will able to fetch a higher salary. Trained person will able to achieve that higher position in coming near future. That is why every company has to do expenditure, has to do expenditure on training. अब फॉर एग्जाम्पल मैंने ना साहिल को हायर करा है। अब साहिल को हायर करा है तो ना ट्रेनिंग पीरियड ना सबसे अच्छा पीरियड होता है, जिसको कहते हैं गोल्डन पीरियड। तो ना अब साहिल को मैं बोला, साहिल 15 डेज तूने कुछ नहीं करना, यहाँ बैठना, आना है, लोगों को देखना है, समझना है, सुनना है, घर चले जाना है। ये आप लोग साहिल की लाइफ में नहीं, ये सबकी लाइफ में आए। इसको गोल्डन पीरियड कहते हैं। अगर आप लोग कभी भी किसी प्रोफेशनल जॉब के लिए जाएँगे तो आप लोगों लोगों के पास ट्रेनिंग पीरियड होता है। किसी के पास ट्रेनिंग पीरियड तीन तीन महीने का होता है जी। इसको लाइफ का गोल्डन पीरियड बोलते हैं। क्यों गोल्डन पीरियड बोलते हैं? क्योंकि आप बहुत एंजॉय करते हैं, सैलरी मिल रही होती है, जाके सिर्फ देखना तो है। बट आप लोगों को सच बताऊँ, एक बात बताऊँ, 15 दिन इसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाई मैंने, फ्री में पैसे दिए 15 दिन के, कि तू वहाँ बस सीख। और मेरे यहाँ पर, मैं यहाँ पर अपने यहाँ पर बात करूँ तो मैं यहाँ पर कम से कम 1 मंथ प्रेफर करता हूँ जी, कि कुछ नहीं करना, बस आके देखते रहे क्या हो रहा है, कब बच्चे आ रहे हैं, कब बच्चे जा रहे हैं, क्या दिक्कतें हो रही हैं, देखते रहे, बस देखते रहे। एक महीने के बाद अगर इसमें से कोई एक गलती भी होगी तो 100 रुपए काट लूँगा। तो मतलब ऐसे निकल गया 100।
बट एक बात कंफर्म्ड है, अगर मैं उसको ट्रेनिंग ना दूं ना, अगर मैं उसको ट्रेनिंग ना दूं, वो दस साल तो तंग करेगा मुझे। एक महीने का पैसा देकर ट्रेनिंग दे दूं ना, तो दस साल इंप्रूव हो जाएंगे भाई। तो भाई खर्चा करना पड़ता है ट्रेनिंग के ऊपर, और टेंशन मत ले, अगर मैं खर्चा कर रहा हूं ट्रेनिंग के ऊपर, किसी इंप्लॉय को ट्रेन करने के लिए खर्चा कर रहा हूं, तो मुझे पता है जो उसका बेनिफिट मिलने वाला ना वो उससे ज्यादा मिलेगा, ये भी पता नहीं। जो बेनिफिट मिलने वाला है वो बेनिफिट उससे क्या मिलेगा जी, ज्यादा। जो बेनिफिट मिलने वाला वो बेनिफिट उससे भी ज्यादा क्या मिलेगा जी, ज्यादा। आई मेरी बात समझ में आपको क्या बोलना चाहता हूं जी? हाँ जी, तो सबसे पहले मेरे पास फोर्थ नंबर पे, फोर्थ नंबर पे क्या हो गया, एक्सपेंडिचर, वो भी किसके ऊपर, ऑन the job training. तो टू एनहांस दी, बोलो ना यार, to enhance the many organization, many provide, this is the source of which sometimes becomes very, मैं तो कह तो रहा हूं यार, एक महीने की सैलरी ऐसे दे रहा हूं यार, ऐसे ही क्या करना है, आओ बैठ जाओ, आओ बैठ जाओ। अभी मैं जस्ट अभी नीचे गया था, अभी तुम्हारे, तुम पता नहीं थे नीचे नहीं थे, सिक्स टू सेवन मैं नीचे गया छह बजे, मैंने देखा पंद्रह बच्चे खड़े, सारे रूम फिल है, पंद्रह बच्चों के टीचर भी खड़े हैं। तो टीचर मुझे देख के बोल रहे हैं, सर रूम कौन सा है? मैं रूम कौन सा? क्या सर हम कहाँ बैठेंगे? मुझे क्या पता, मैं ऊपर आ गया भाई। तो एम्प्लॉय मुझे कहते हैं सर आ, किसी की एक्स्ट्रा क्लास हो गई थी तो वहाँ पर ना आ, रूम नहीं है। तो मैं बोला एक्स्ट्रा क्लास के बारे में क्या फैकल्टी ने पंद्रह मिनट पहले बताया था? कह रहे नहीं, कब बताया था? कह रहे आफ्टरनून में बता दिया था। तो मैंने आफ्टरनून में आपने मैसेज पढ़ा होगा फैकल्टी का क्या आया है, पर आपको रूम के अरेंजमेंट तो पहले से करना चाहिए था। मैं देख ली प्रॉब्लम, देख ली, नोट कर लो भाई। अगर आपने क्या देख ली है प्रॉब्लम तो उसे क्या कर लो जी, नोट। अब अगली बार से ये नहीं होना चाहिए, सिर्फ प्रॉब्लम्स ऑब्जर्व करने के लिए किसी को सैलरी दे रहा हूं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। अब ये बात तो कंफर्म है, रोज डांटने से अच्छा एक बार तो देख ली तूने, अब अब अगले में से देखेंगे जरा। तो यस सर, समटाइम्स, समटाइम्स क्या बोल रहा हूं, sometimes it becomes very costly. Firms incur, firms, firms, हाँ खर्चा तो हमने करना पड़ता है, बोलो firms huge और giving a various forms can be like training under the, या फिर मैंने क्या बोल दिया इसके अंडर काम करो, या फिर ऑफ कैंपस ट्रेनिंग। जैसे किसी ने ज्वाइन किया, मैं बोला आज तो ट्रिप पे लेके चलता हूं, इसे कहते हैं ओरिएंटेशन करना। तो अगर फॉर एग्जांपल मैडम ने ज्वाइन किया ऑर्गेनाइजेशन, हमने नेक्स्ट डे ही ना ट्रिप ऑर्गेनाइज करा दी सारी इंप्लॉइज की। उससे क्या होगा, जब ये ट्रिप पर जाएंगे ना तो ये थोड़ा इनफॉर्मल रहते हैं, क्या रहते हैं, मैं इनको दो साल में जो समझ सकता नहीं ना, वो दो दिन की ट्रिप में जाएंगे ऑर्गेनाइजेशन के बाद।
कौन बॉस है, किसको रिपोर्ट करना है, किसके पास ज्यादा अथॉरिटी होती है, क्या क्या एक्टिविटीज होती हैं, कौन एम्प्लॉय परेशान है, किसको क्या नहीं मिलता, क्या मिलता है, दो दिन में समझ जाएँगे अगर हम लोग ट्रिप पे भेज दें इनको। इसे कहते हैं ऑफ द कैंपस ट्रेनिंग। क्या कहते हैं इसे? और इन हाउस ट्रेनिंग। क्या कहते हैं? इन हाउस ट्रेनिंग। तो अलग अलग तरह की क्या होती है ट्रेनिंग्स, वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कौन सी होती है, इंटर्नशिप क्या होती है, ये सारी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आप लोगों के लिए ये जरूर इंपॉर्टेंट है कि भाई ट्रेनिंग के ऊपर भी खर्चा करना पड़ता है किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को बेटर बनाने के लिए। ट्रेनिंग के ऊपर भी एक्सपेंडिचर करना होता है किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को human capital बनाने के लिए। The last expenditure is expenditure on information. Expenditure on information. So information related to the labour market, मतलब कि आज इंसान की क्या वैल्यू है। मुझे हर बच्चा आके बोला सर मैं क्या करूँ फ्यूचर में, मैं क्या करूँ, मैंने सोचा नहीं। मैंने बोला नलायक, संडे का एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आता है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर, जिसमें लिखा होता है कम से कम साढ़े तीन सौ से चार सौ जॉब्स होती हैं, प्रोफेशनल जॉब्स होती हैं, और हर जॉब के नीचे लिखा होता है कि एलिजिबिलिटी क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है इसकी। तो वहाँ पे लिखा हुआ ना कि हमें ये चाहिए जॉब्स के लिए, तो वो भी कर लेना। दुनिया से पूछेगा क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ। अरे जो इंडिया मांग रहा है, जो कंपनीज मांग रही हैं कि हमें ये चाहिए, जिसके बाद जॉब करनी है ना ये पोजीशन की, तो ये एलिजिबिलिटी है। तो देख ले पूरे न्यूज़पेपर में एलिजिबिलिटी किस चीज की, किस कोर्स की सबसे ज्यादा, वही कोर्स कर लेगा। तो समझ नहीं, तो दिमाग नहीं चल रहा, तो इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी तो ये पता कैसे लगेगा कि तूने करना क्या है आगे। तो इंफॉर्मेशन लेना लेबर मार्केट के बारे में, अदर मार्केट के बारे में, एजुकेशन के बारे में, हेल्थ के बारे में, can be attained by paying to acquire the. Free में कौन दे रहा है किसी को कुछ? है फ्री में लोग बुखार नहीं देते किसी को। ये तो भाई फिर हमारे पास इंफॉर्मेशन आपकी इंप्रूवमेंट के लिए। अरे आपके किसी, आपके क्लास के अंदर मैक्सिमम लोग तो ऐसे होंगे जिन्होंने आप लोगों की फ्री की एजुकेशन के लिए, फॉरेन एजुकेशन के लिए फॉर्म फिल कर दिए होंगे, आपको बताएँगे नहीं, कह रहे समझ नहीं आ रहा क्या करूँ, झूठे। इंफॉर्मेशन के लिए पैसा खर्च। Yes, to convert any human resource, yes, to convert any human resource into the human capital, to convert any human resource into the human capital, we have to do expenditure, we have to do, and that expenditure is known as investment expenditure, because I know कि मैं ये जो खर्चा कर रहा हूं ना, इससे फायदा वाला वो इससे ज्यादा होगा। That is why they all are considered to be an investment expenditure. तभी क्या बोलते हैं इसे? Investment expenditure. तो फर्स्ट क्या है जी? Expenditure on, come on, expenditure on education, expenditure on, expenditure on health, expenditure on on the job training, expenditure on migration and expenditure on information. ये लास्ट क्लास में मैंने आप लोग कराया था difference between the physical capital and human capital. Land machinery क्या है जी? Physical capital. इंसान क्या है जी?
तो ह्यूमन ह्यूमन रिसोर्स को कन्वर्ट किया जाता है किसमें? ह्यूमन ऐसी फ़िज़िकल रिसोर्स को कन्वर्ट किया जाता है किसमें? फ़िज़िकल और दो ही तरह के रिसोर्स होते हैं पूरी दुनिया के अंदर, एक फ़िज़िकल रिसोर्स एक भाई फ़िज़िकल रिसोर्स सिर्फ़ फ़िज़िकल रिसोर्स रह जाएगा। ह्यूमन रिसोर्स भी सिर्फ़ ह्यूमन रिसोर्स रह जाएगा। अगर उसको मेहनत करके उसको कैपिटल के अंदर कन्वर्ट ना किया जाए, और अगर रिसोर्स रिसोर्स ही रह जाए, अगर कैपिटल में कन्वर्ट ना हो, शर्म की बात। लैंड है लैंड है, लैंड सिर्फ़ लैंड है, यूज़ नहीं हो पा रही तो क्या फ़ायदा भाई? यूज़ करो तो वही लैंड क्या बन गई physical capital. Yes, we need we need we need we need two types of capital. Yes, come on, we need two types of capital, that is the physical capital and but yes, come on, jaldi say physical capital is it is a and can be easily sold in the but human capital is built in the body and तभी लास्ट लास्ट में बोल रहा था कि human capital क्या है? Human capital is a human capital is a stock of come on human capital is a stock of skilled person educated knowledgeable experienced. तो क्या बोल रहे हैं? It is intangible built in the body and mind of its owner. It is not sold in the आजा आजा human capital ले ले आजा। ये मांग ले ना ला यस ओनरशिप it is आज लैंड मेरी है कल लैंड तेरी है भाई। It is inseparable भाई मेरे अंदर जो है ना human capital वो तो ले सकता नहीं। Mobility it is completely mobile between the two countries जैसे मशीन है ये चले जा। कोई कोई देखो अलग से कोई चीज़ थोड़ी चाहिए लाइसेंस थोड़ी चाहिए देखो कोई वीज़ा थोड़ी चाहिए इंसान थोड़ी ऐसे चले जाएगा चलते चलते पहुँच गया पाकिस्तान। <laughs> तो क्या कहना है जी it is but not perfectly mobile not perfectly because आप वीज़ा लो परमिशन लो जाओ जहाँ कोई human capital कहीं भी चले जाए बट ऐसे इजीली मूवेबल नहीं है जैसे फ़िज़िकल capital easily movable है। हाँ जी क्या बोल रहे हैं? Formation it can be built even through the imports नहीं है मंगवा ले। हाँ human capital नहीं है तो मंगवा ले। मंगवा ले। It is to be done through the conscious policy formulation ऐसे नहीं आ जाते लोग उठ के तुम्हारी कंट्री में तुम्हारी कंट्री को डेवलप करने के लिए। जब तक तुम्हारी कंट्री की गवर्नमेंट कोई पॉलिसी नहीं बनाती लोगों को इन्वाइट नहीं करती तब तक लोग ऐसी पागल थोड़ी ना इंडिया के अंदर माइग्रेट हो जाएँगे अपने डेवलप कंट्री से। एक कॉन्शियस पॉलिसी चाहिए अगर आपको human capital बनाना है तो। अगर आपको फ़िज़िकल capital बनाना है वो इंपोर्ट हो सकते हैं इजीली वो भी पैसा होना चाहिए बस। Yes benefit it creates only it creates both private and the social benefit. Private means पैसा तो मैं खुद कमाऊँगा पैसा तो मैं खुद कमाऊँगा कमाऊँगा ये तो कौन सा बेनिफिट हो गया? प्राइवेट। सोशल बेनिफिट मतलब इस सोसाइटी में ना मेरी एक इमेज होगी मेरी एक वर्थ होगी क्योंकि मैं कौन हूँ? Human capital. इसको कहते हैं सोशल बेनिफिट। क्या कहते हैं इसे? जब कभी भी human capital formation प्रतिष्ठा चैप्टर आता है तो ये डिफरेंस पक्का पूछता है, the physical capital and the human capital, पूछते ही पूछते हैं।
ठीक है कुणाल सर, फिर क्रिएट करते हैं human capital फॉर तो capital in economic development. India is witnessing a change in its economic due to its continuous development in sir India क्या सर पूरे वर्ल्ड में द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स। हाँ जी, क्या बोल रहा हूँ? पूरे वर्ल्ड में क्या बोल रहा हूँ? पूरे the most important resource, the most important कौन सा रिसोर्स है? Human capital. क्या है जी? तो मैं तुझसे पूछ रहा हूं, क्या अगर हमारी कंट्री के अंदर कटारिया साहब जी अगर human capital बढ़ेगा तो क्या इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी? यस और नो? तो what is the relationship between the human capital and human development? What is the relationship between the human capital formation and economic development? Direct और इनडायरेक्ट? यस, सही कह रहे हैं। अगर human capital बढ़ेगा तो इकोनॉमिक ग्रोथ भी और बढ़ेगी। रिलेशन तो गुरुवंश, गुरुवंश रिलेशन तो डायरेक्ट है, बट कितना human capital के बढ़ने से कितनी इकोनॉमी बढ़ी इसको एस्टिमेट नहीं किया जा सकता कभी, क्योंकि human capital कितना बड़ा है, human capital को जज करने के लिए ना बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं जो कभी भी ट्रू पिक्चर शो नहीं करते, जैसे कि literacy rate. Literacy rate education के लिए हो गया, हेल्थ के लिए कौन सा हो गया? Birth rate, death rate, infant mortality rate, gross enrolment ratio. अरे इतने सारे इंडिकेटर्स हैं यार जो हेल्थ और एजुकेशन को क्या करते हैं, इंडिकेट। कितना human capital बढ़ा और उससे कितनी इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, ये निकालना आज भी एक कॉम्प्लेक्स और डिफिकल्ट फिनोमिना है। हाँ, बट ये जरूर बोल सकता हूं कि अगर human capital बड़ा होगा तो इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगी होगी। मतलब ये जरूर बोल सकता हूं that human capital formation और इकोनॉमिक ग्रोथ में डायरेक्ट रिलेशन है, बट वो डायरेक्ट रिलेशन को कल को तो मुझे एस्टिमेट करने के लिए बोलता है, एस्टिमेशन नहीं कर सकता, क्योंकि human capital को निकालने के लिए बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं और मैक्सिमम इंडिकेटर्स एवरेज के ऊपर बेस्ड हैं और एवरेज कभी भी ट्रू पिक्चर शो नहीं करता। तो कितना साढ़े तीन परसेंट human capital बढ़ा है तो उससे साढ़े तीन परसेंट कंट्री की जीडीपी बढ़ गई ना, ये एस्टिमेट नहीं हो सकता, ये झूठी बातें हैं सारी। हाँ, इस बात पे कंफर्म्ड हूं, ये कंफर्म्ड हूं कि अगर human capital बढ़ेगा तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी, वो यही बता रहे हैं जी। क्या बोल रहे हैं? India is witnessing, come on, India is a change in its economic growth due to its continuous development in. To address this change, PM Narendra Modi launched the, क्या बोल रहे हैं जी? Yes, Narendra Modi launched the Transforming India that focuses on how investment in has led to the increase in, उससे क्या हुई, फिर क्या बढ़ी, and life expectancy and change in. So yes, it is confirmed to say that if there is an increase in human capital, then it will definitely increase the economy or develop the economy. But देख, human capital बढ़ेगा, life expectancy बढ़ेगी, birth rate बढ़ेगा, experience बढ़ेगा, education, health, automatically economy भी क्या होगी, develop, because I know that the educated and the healthy person contributes more to the GDP.
और education and health is a main source for converting the human resource into the human capital. तो ये कंफर्म्ड है, मैं बहुत सारे पॉइंट से बात प्रूव कर सकता हूँ that human capital जितना बढ़ेगा उतनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़ेगी। और आपने जब ये चैप्टर नहीं पढ़ा था, आपने पढ़ा था तब से, जब क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट हुई है तब से एक बात बोल रहा हूँ, जब से क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट हुई तब से एक बात बोल रहा हूँ that the most important resource, यार मैं शशांक इससे बड़ा परेशान हूँ यार, the most important resource, the most important resource for every nation is a human resource. मत बोलो आप, क्या बोलो, human capital, क्योंकि रिसोर्स अगर रिसोर्स ही रह गया, रिसोर्स अगर रिसोर्स ही रह गया, साहिल अनपढ़ ही रहा, जिंदगी में कुछ नहीं कर पाया, पढ़ाई दी करी इसको, एजुकेशन खर्चा करा, पेरेंट्स सब कुछ करा, तो रिसोर्स रिसोर्स ही रह गया, कंट्री में जीडीपी में कंट्रीब्यूट ही नहीं कर पाया, कभी पैसा कमा ही नहीं पाया। अच्छा वुड यार, अच्छा वुड, ऐसा ना हो तो भाई फिर ह्यूमन रिसोर्स तो ह्यूमन रिसोर्स आ जाएगा। तो आगे सर मेरी स्टेटमेंट चेंज हो गई है, sir the most important resource for every nation is not a human resource, is a human capital. क्या है human capital? यहाँ पे दोबारा से वीडियो आई है यूनिसेफ की, जिसमें आपको बताया हुआ कि पीएनजी के अकॉर्डिंग हम लोगों ने वन रुपीज कंट्रीब्यूट करा, वो वीडियो मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ। Next, growth of education sector sir, the awareness of importance, come on, the awareness of importance of has not only been a but also a visual effort of various brands. Brands से आपको पता लग गया होगा PNG. A joint effort of various corporate top brands like, अरे बोल नहीं रहे अब, like along with the have ensured maximum outreach of in the the following advertisement. Advertisement आप लोगों को मैंने बता दी थी। नेक्स्ट आ जाओ, लिटरेसी रेट ट्रेंड स्टैटिस्टिक्स दिया हुआ है, विमेन लिटरेसी रेट इंप्रूव दिया हुआ है इसके अंदर आप लोगों को, आपको बता नहीं, हाँ खुश हो गई, पहले खुश नहीं हो रही थी, अब खुश हो, ये कह रही हाँ हाँ, हाँ। तो एग्जैक्टली नहीं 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 thank you नहीं करना, इतनी जल्दी thank you कर दी है, बस बच्चे एक सेकंड रुक जाओ, एट फिफ्टीन तक है। हाँ जी, कहाँ जाना है आज? वेडनेसडे। इसके ड्रामे नहीं खत्म होते। देखो यार एक बार एट फिफ्टीन कर देते हैं, ये मारेगी किसी मुझे। ह्यूमन, अच्छा एक सेकंड रुक जाओ।
हाँ जी, human capital formation और क्या बोल रहे हैं जी? Human capital formation और क्या बोल रहे हैं जी? इकोनॉमिक ग्रोथ। एक काम करो ना, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आप चले आना, मैं दे दूँगा तुमको, ठीक है? ठीक है। Human capital formation और क्या बोल रहे हैं जी? इकोनॉमिक ग्रोथ। प्लीज जो अभी आपको समझा रहा था वो आप बोलोगे मेरे साथ, बोलो। इकोनॉमिक ग्रोथ मींस, है ना, अगर कल को तुमको कोई बोले कि इकोनॉमी क्या हो रही है, ग्रो, तो मतलब क्या बढ़ रही है? जीडीपी। क्या बढ़ रही है? Real national income increases with only increase the level of output, ना। Source of human capital formation such as, बोलो सच एज, नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट, और and increases the efficiency and of thus leading to a rise in, yes Kunal sir, दोबारा से आपने बात बता दी कि हमारी कंट्री के अंदर जितना ज्यादा ह्यूमन रिसोर्स बढ़ेगा, human capital बनेगा, इन पाँचों चीजों के ऊपर खर्चा करने से उतनी हमारी कंट्री की जीडीपी बढ़ेगी। Human capital formation also contributes to the economic growth. कैसे? By stimulating the innovations and inventions. कौन करेगा innovation and invention? Human capital. कौन करेगा? और innovation and inventions always leads to the higher GDP. Higher, yes, by enabling human resource to understand changes in the scientific so that they are able to adapt themselves to the, so who will able, who will easily adopt the new technology? Human capital, that is the educated person. तो सर, सर, बत, सर बता तो दिया सर, कितनी बार ये बात इंडिकेट करोगे कि हमारी कंट्री जितना ह्यूमन रिसोर्स बढ़ेगा उतनी हमारी कंट्री के अंदर क्या बढ़ेगी? Human capital. Human capital जितना बढ़ेगा उतनी हमारी कंट्री क्या होगी? इकोनॉमिक ग्रोथ। क्या होगी? इकोनॉमिक। तो because of measurement problem आ गया, आ गया, वो मेजर नहीं कर सकता। हाँ ये तो कंफर्म है कि इससे इतना बड़ा, बट मैं कभी मेजर, तो क्या कह रहे हैं? Because of, बोल बोल रुद्राक्ष बोल, because of it is difficult to establish a clean cause and between the rate of in human capital formation and it is right to say that if the human capital formation increases, economic growth will be done. Definitely, ये होगा ही होगा। बट कितना होगा, how much, ये तो कभी भी कैलकुलेट नहीं कर सकता। मेरे पास दो बैंक्स की रिपोर्ट है इंडिया के बारे में जी, जो कि बहुत पहले थी, और इनकी रिपोर्ट इंडिया के बारे में 2020 के बारे तक थी, 2020 के बारे में, जबकि आज हम कौन से ईयर में हैं? 2022। तो दो रिपोर्ट्स हैं, दो रिपोर्ट्स थी, सिलेबस अभी तक चेंज नहीं हुआ, वो सेम सिलेबस अभी तक क्लास ट्वेल्थ के सीबीएसई में है, ईयर 2022 में आगे होंगे, बट वर्ल्ड बैंक और डॉयचे बैंक हमारे बारे में बोलता क्या, जरा एक बार ये देख लेते हैं क्या बोलता है। According to the two independent, one from the Deutsche Bank and one is from the India would grow faster due to its strength in the Would. According to the Deutsche Bank report on global growth centers, it has been identified that India will emerge as, बोलो, India will emerge as one among the four major growth in the by, and this report also says that between 2005 and we expect a 40% rise in the average years of in India to just above the 7 years. अभी हमारी कंट्री के अंदर एवरेज ईयर्स ऑफ स्कूलिंग समझ ले सात साल की थी, जबकि हम लोग इंडिपेंडेंट सोच रहे हैं कि जितना इंसान बढ़ेगा ना वो अपनी पीएचडी लेवल तक जाएगा। एक ये फिनोमिना है। ये फिनोमिना क्या है आर्यमन? पहले टेंथ के बाद जॉब मिल जाती थी, फिर ट्वेल्थ कर दिया गया, कह रहा इसके बाद मिलेगी, फिर ग्रेजुएशन कर दिया गया, कह रहा इसी के बाद मिलेगी, इसके बिना नहीं, फिर मास्टर्स कर दिया, फिर डबल मास्टर्स हो गई, फिर पीएचडी हो गई, अब फॉरेन स्टडीज। इंसान सिर्फ ना ऊपर चलने की कोशिश करता जा रहा है और जितना नीचे वाला लेवल है ना उसकी कोई वैल्यू नहीं देती यार। तो ये, ये मुझे ऐसा लगता है कि ये सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि जॉब्स की अवेलेबिलिटी, अपॉर्चुनिटीज की अवेलेबिलिटी कम है और पॉपुलेशन ज़्यादा। तो यार देख, डच बैंक ने कहा तो सही था कि इंडिया इतना बड़ा ग्रोथ लेकर आएगी, बट मुझे लगता है कि just because of this Covid period, Covid के बाद भी इंडिया ने, इतने टाइम के बाद भी इंडिया आज भी अच्छे लेवल पर है, बहुत अच्छे लेवल। हाँ, जैसे इनकी रिपोर्ट में मेंशन था वैसा तो पूरा अभी नहीं हुआ। वर्ल्ड बैंक क्या कहता है अपनी रिपोर्ट में, देख वर्ल्ड बैंक अपनी रिपोर्ट में क्या कहता है, कहता है इंडिया क्या बन जाएगा, द नॉलेज इकोनॉमी। क्या बन जाएगा? Leveraging the strength and opportunity states that India should make a change हो जाएगा पूरा transition into the, and if it uses it as much as Ireland does, then the per capita of income of India will increase from, अभी कितनी थी इन 2000 यूएस डॉलर कितनी हो जाएगी इन 2025, नहीं 3000। पर कैपिटा इनकम हजार डॉलर से होकर 2002 की बात है, 2020 तक कितनी हो जाएगी जी, दो हजार, 2020 तक कितनी हो जाएगी, 3000। बट आज भी हमारे पास अराउंड ढाई हजार से 2000 से भी कम की पावर है जी। तो रिपोर्ट है यार, तो दो, दो बैंक ने रिपोर्ट दी, एक जर्मन बैंक और किसने दी, वर्ल्ड बैंक, और दोनों ने ये बात इंडिकेट करा कि yes the most important resource for India is a human capital. क्या है human capital? क्या है बच्चे ह्यूमन? सर इसका मतलब क्या है, India as a knowledge economy. ठीक है, पढ़िए जरा एक बार। हाँ जी, India as a knowledge economy, क्या मतलब बच्चे इसका?
The Indian software industry, जैसे तू बोल सकता है that is Bangalore IT sector. और मैं तो शायद से मानता हूँ कि इंडिया में इतनी ग्रोथ का रीजन सबसे बड़ा क्या है जी? IT. और इंडिकेट भी कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? India as a knowledge economy. क्या बोल रहे हैं? The Indian software industry has been showing an over the, आज सुबह मैं न्यूज़पेपर में पढ़ा है कि जितनी भी बैंगलोर में IT companies है वो शिफ्ट हो रही हैं बैंगलोर से। कि बैंगलोर हर साल से देखा जा रहा है कि हर साल क्या होता है कि बैंगलोर वेदर की वजह से इतनी ज़्यादा बारिश होती है, लोगों के लिए ट्रैवल करना आना जाना बहुत मुश्किल हो गया। और ऐसी सिटी जो इंडिया की सबसे बड़ी बड़ी कंपनीज को चला रही हैं, ऐसी कंपनीज हैं वहाँ पर जो पूरी इंडिया को चला रही है मोस्टली IT sector से, तो वो अब प्लान कर रहे हैं वहाँ से क्या करने का जी, शिफ्ट करने। पर छोड़ो अभी ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अभी तो बता रहा हूँ कि इंडिया क्या बन रही है, knowledge economy, just because of the software industry. Entrepreneurs, bureaucrats and are now views about how India can itself into the by using by using that is information. There have been some examples of villagers using email. Villagers use कर रहे हैं क्या? ईमेल। अरे आज विलेज एरिया में चले जाओ, आपको इंटरनेट तक भी मिलेगा, सारी फैसिलिटी मिलेगी, आप कोई भी चीजें परचेज करते हैं आपको उसके बिल भी मिलते हैं। तो क्या कह रहे हैं? Using email which are cited as an example of such transformation. Likewise a governance is e governance is being projected as the way of the future. ये फ्यूचर की बात कर रहे हैं ई गवर्नेंस। आज तेरा पूरी गवर्नमेंट इलेक्ट्रॉनिकली तेरे पास एक साइट पे अवेलेबल। और मैं सच बता रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी से लेकर वाटर तक, हाउसिंग तक, जहाँ जहाँ गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट है, you don't have to go somewhere, आपको कोई जाने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ ऑनलाइन जाओ, आपने कुछ भी करना आप करो। और मैंने जो ऑब्जर्व किया है, ऑनलाइन आज बेटर सर्विस है, ऑनलाइन बेटर सर्विस है। मुझे आज भी याद है अंगद कि जब मैंने काफ़ी टाइम पहले की बात है, आज से पाँच से छः साल पहले की बात है अंगद, मैंने इलेक्ट्रिसिटी मीटर अप्लाई किया था, फिजिकली किया था। तो फिजिकली किया अंगद तो उसमें टाइम लगा था। अंगद आज ऑनलाइन कर मीटर अप्लाई, तेरे पास दो दिन के अंदर रिपोर्ट आ जाएगी। अंगद एक काम कर, एमसीडी डीडीए किसी से भी रिलेटेड एक कंप्लेंट कर, जैसा भाग भाग के आ जाएंगे तेरे पास कि भाई साहब क्या हो गया आपको। आज ऐसी साइट्स गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने ऐसी ई गवर्नेंस करी हुई है कि सीधा जो चेयरमैन और डायरेक्टर होते हैं उस पर्टिकुलर एरिया के, वहां पर जाती है जी। यहाँ पे तो कंप्लेंट करते रहे किसको, सर मेरा वॉशरूम में पानी नहीं आ रहा डीडीए मार्केट में, हाँ नहीं आ रहा तो क्या नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। एक कंप्लेंट अंगद, एक कंप्लेंट कर दे, ई गवर्नेंस कंप्लेंट। इस अलग अलग साइट्स बनी हुई इनकी।
एक कंप्लेंट कर दे इसने, मैं कह रहा हूँ अराउंड टू और थ्री डेज के अंदर पूरा स्टाफ आ जाएगा उठका, उठ के। तो यार ये जो बोल रहे हैं ना ई गवर्नेंस कि भाई वो कमिंग फ्यूचर में होगा, वो हो चुका है अभी 2022 में। आज ऐसी कोई जगह, लाइसेंस देख लेना यार, लाइसेंस पहले जाना पड़ता था, वहाँ पे कुछ करना पड़ता था, एक्टिविटीज होती थी सारी। आज हम मैक्सिमम चीजें ऑनलाइन अप्लाई कर देते हैं यार, सब कुछ ऑनलाइन आ रहा है जी। तो ये है, यस, फायदा है। तो किसकी वजह से? The growth of IT depends greatly on the existence, greatly on the existing level of economic development. तो ठीक है कुणाल सर, आपकी मुझे बात समझ आ गई कि इकोनॉमिक ग्रोथ और human capital दोनों साथ साथ चलते हैं। जितना human capital ग्रो करेगा उतनी इकोनॉमी और ग्रो होगी। ये बात सर मुझे समझ आ गई। The state of human capital formation in India और उसमें गवर्नमेंट का क्या रोल है? Sir in India the most important source of human capital formation are, बोलो, हेल्थ एंड एजुकेशन। वैसे तो सर पाँच चीजों के ऊपर खर्चा करना पड़ता है, वैसे मेरे पास पाँच चीजों के ऊपर एक्सपेंडिचर करना पड़ता है, किस इसके ऊपर आपको पता है, पर मेनली दो कौन कौन से हैं? हेल्थ एंड एजुकेशन। बोल हेल्थ एंड, तो the state of human capital formation depends upon the performance of these two sector. तो इसका मतलब अगर तू बोलता है इन पाँचों में से अगर दो चीजों के ऊपर खर्चा ज्यादा किया जाए तो जल्दी बन जाएगा कि human capital फॉर्मेशन। तो therefore government along with the, yes, government along with the takes a substantial steps for the, देख ले आज एजुकेशन के अंदर भी प्राइवेट सेक्टर गवर्नमेंट सेक्टर दोनों हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और हेल्थ के अंदर भी प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट दोनों हैं। और एक जगह बता दे, कोई एक ऐसी चीज बता दे हेल्थ और एजुकेशन में प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों की जहाँ पे लोग ना हो जी, ना हो। जिम भी पार्ट किसका है जी? हेल्थ का है। हॉस्पिटल्स पार्ट किसके हैं जी? हेल्थ के हैं। डॉक्टर्स किसके पार्ट है? हेल्थ के। एजुकेशन आपके पास इंस्टीट्यूट पार्ट किसके हैं जी? एजुकेशन। किसका पार्ट है जी? हेल्थ का, ओ एजुकेशन का। ऐसी दो चीजें सबसे इंपॉर्टेंट यार, सबसे इंपॉर्टेंट जिसके ऊपर खर्चा करना होता है किसी भी ह्यूमन रिसोर्स को क्या बनाने के लिए जी? Human capital. इसलिए हर साल जब भी बजट आता है सबसे पहले हर इकोनॉमिस्ट का, हर स्टूडेंट्स का, इंडिया के इकोनॉमिक, इंडिया के लोगों का सबसे पहले उस बजट में देखने का तरीका क्या होता है, वो देखते हैं कि गवर्नमेंट ने एजुकेशन और हेल्थ के ऊपर क्या बजट बनाया है। बाकी ये इतना इंपॉर्टेंट है कि अब गवर्नमेंट से ज्यादा बेटर परफॉर्म प्राइवेट सेक्टर कर रहा है, बिकॉज प्राइवेट सेक्टर नोज इसमें क्या है जी, प्रॉफिट, क्योंकि इसके बिना तो कुछ होना ही नहीं है। यस, तो expand India because of reason, हाँ जी, government role is crucial for development of the sector. ओहो, वो बता दिया मैंने। In India because of the reason, क्या reason? Expenditure on education and health make a and they can not be easily. अब ये थोड़ी ना कि मैं इसके ऊपर खर्चा करूँगा ये कल इंजीनियर बन जाएगा, खर्चा करते रहना पड़ेगा। और एक बार खर्चा कर दिया, फॉर एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल तो बताता हूँ मैं, फॉर एग्जाम्पल तूने एक बार किसी जगह पर इंस्टीट्यूट में जाके फीस पे कर दी, अब तो पढ़ने के लिए आ गया, तू पढ़ रहा है, एक दो चार पाँच दिन तो लगेंगे पहले पढ़ने में, देखने में, समझने में, ऑब्जर्व करने में। भाई साहब को दो महीने बाद रियलाइज हुआ, ओ यार मैं गलत जगह आ गया यार।
यहाँ तो ढंग से नहीं पढ़ा रहे यार। ऐसा स्कूल ज्वाइन कर लिया। क्योंकि अभी मैं आपको सच बता रहा हूँ, अपनी क्लासेस के अंदर बता रहा हूँ, हमारे पास ऐसे सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट स्कूल होंगे जो कुछ नहीं करवा रहे। सिर्फ़ अटेंडेंस होती है बस और फ़ीस आती है बस और कुछ नहीं होता। पता नहीं ये मुझे न्यूज़ में जब सब कुछ आ रहा होता है तो सारे हमारी बातें डिस्कस क्यों नहीं होती। पर सुनो, हेल्थ, एजुकेशन दोनों चाहिए। तो यस, ये देखो, तो मैं कह रहा हूँ कि सॉरी यार, इंडिया के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? Individual consumer do not have a complete about the quality of and their cost. अब ज्वाइन कर लिया तूने, ज्वाइन करने के बाद दो महीने के बाद तो ये रियलाइज हुआ, शिट यार ये तो मैंने क्या कर दिया, ये मैंने क्या कर दिया। मुझे अभी मेरे एक फ्रेंड है, मैं पता नहीं कौन बता रहा था मुझे, कल परसों की बात है, जिम गया, जिम में जाकर ट्रेनर ने बोला कि ये ये एक्टिविटीज़ करनी है, ये ये सप्लीमेंट्स लेने, ले ली, उसकी बॉडी पूरी ख़राब हो चुकी है। डॉक्टर ने उसको बोला होगा कि भाई मैंने कभी ऐसे मेजरमेंट्स नहीं हुई कभी, जैसे हार्ट बीट इतनी, ब्लड में इतना, वो सब कुछ करे, कैसे बच पाओगे आप एक सप्लीमेंट की वजह से भाई। अब क्या होगा, कुछ नहीं होगा। अब वो सिर्फ और सिर्फ वॉश आउट करने की सोच रहा है, और वॉश आउट करने पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। वो डिप्रेस हुआ हुआ है भाई, वो डिप्रेस हुआ हुआ है। एक स्टेप यार, एक गलत इंफॉर्मेशन यार, एक गलत एक्सपेंडिचर हो गया। अच्छा ये ये सपना थोड़ी ना कोई कि सुबह उठूँगा खत्म हो जाएगा, रिवर्स नहीं होती चीजें, इतना नेगेटिव इफेक्ट आ जाएगा, रिवर्स नहीं होती। ऐसे ही भाई साहब ने एडमिशन ले लिया, दो महीने हो गए, फीस पे करिए, अब इनको समझा रहा है यार मेरे को यहाँ तो नहीं पढ़ना था, मुझे कहीं और पढ़ना था। तो भाई ठीक है कहीं और पढ़ ले, बट वो दो महीने कभी वापस नहीं आएँगे, वो टाइम कभी वापस नहीं आएगा। तो इसका मतलब यार सर ये एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ और एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन तो सर बहुत बड़ी बात है जो कभी रिवर्स नहीं हो सकता। और ह्यूमन रिसोर्स को human capital कन्वर्ट करने के लिए सबसे बड़ा खर्चा भी यही है यार। दूसरी प्रॉब्लम देख, individual consumer do not have the complete information about the quality of service and their cost. इनको लग रहा है जहाँ ये पढ़ रहे हैं बस यही क्वालिटी अच्छी है, बाकी जो ट्राई नहीं किया होगा ना, पता ही नहीं फिर कैसे देखो पता कि यही अच्छा है। एक ही हॉस्पिटल में चला गया, वो कह रहा भाई तो ये प्रॉब्लम है, तभी तो कहते हैं रिकमेंड कर लो तीन चार डॉक्टर से और, तुमको जब पता ही नहीं, अच्छा इंफॉर्मेशन ही नहीं है, देयरफॉर गवर्नमेंट इंटरवेन, तभी बीच में किसको आना पड़ता है। देख एक तो ये सारे खर्चे इरिवर्सिबल है, इनका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट आता है, लोगों के पास नॉलेज नहीं है कि अच्छा क्या होता है, तभी देयरफॉर बोलो, therefore government to that the private providers of adhere to the set by the and charge the, तभी बीच में कौन किसको आना पड़ता है? गवर्नमेंट को। बोलो किसको आना पड़ता है? हाँ, तभी बीच में किसको आना पड़ता है? गवर्नमेंट को। किसको आना पड़ता है? और गवर्नमेंट चेक करती है कि जितने भी ये प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो एजुकेशन के हों चाहे हेल्थ के हों, ये ओवर प्राइस चार्ज ना कर रहे हो और जो जो भी चीजें प्रोवाइड करवा रहे हो वो अकॉर्डिंग टू दी स्टैंडर्ड हो। इसके अकॉर्डिंग हो जी बच्चों, standard. In our country a large section of population lives below the, so they cannot access the service of, and therefore it is essential that the government provides the and health services free of to this section of. और है भी आपके साथ, होता भी है प्राइवेट में को छोड़ा जाए तो हेल्थ और एजुकेशन, तवनूर तवनूर हेल्थ और एजुकेशन दोनों गवर्नमेंट आज फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रही है, तो अवेल करना बड़ा मुश्किल। तो लास्ट, तो इन, uh, तो in human capital view any investment in education and health is, Sahil की बात आ गई, health is if it does not enhance the output of goods and service. सारा पैसा खराब, सारी इन्वेस्टमेंट खराब, अगर साहिल कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर पाया प्रोडक्शन। तो in the human development perspective human beings are, yes human beings are in, so human capital is a part of human development. आई समझ? आगे समझ? सिर्फ दो क्वेश्चन ऐसे तो human capital फॉर्मेशन होने में दिक्कत क्या है इंडिया में, और फिर गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिए किसको फॉर्म करने के लिए, human capital को, प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए। ये हमारे पास चैप्टर, मैंने आपको बताया तीन क्लासेस चाहिए। आज ये मेरी सेकंड क्लास है, अ, जो फ्राइडे है वो आपकी लास्ट क्लास होगी जिसमें human capital फॉर्मेशन आपका फिनिश हो जाएगा। क्लियर? जय माता दी, थैंक यू।